साब्सक्राइब करें पाकिस्तानी ड्रामा सेंज चैनल को और दबाएं इस बेल के एकन को ताके आप हमारी वीडियो देखें सबसे पहले वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको यह बता दूँ यह वीडियो सिर्फ और सिर्फ आपके इंटर्टेन्मेंट के लिए होती है ना कि किसी एक्टर या डिरेक्टर की बुराई करने के लिए इसलिए इस वीडियो को ज़्याद दिल पर ना लें थैंक यू इस सीन में हमजा जब अपनी अम्मी से बात करने के बाद यहाँ पर घुसा होकर जाने लगता है तब इसकी यह वले हाथ में घड़ी होती है और फिर जब हमजा चल कर थोड़ा सा आगया आता है तो वो घड़ी इसके आथों से गयब हो जाती है और फिर जब हमजा चल कर दिल नशीन के घार आता है तो वो ही गयब हुई घड़ी ही जादू से इसके आथ में वापसा जाती है मेहमल जब अंसब के साथ यहां पर खड़ी होती है तब इसके येवले आत में गड़ी होती है और फिर जब मेहमल चल कर यहां पर आती है तो इसके हाथ में कोई भी गड़ी नजर नहीं आती दिल नशीन जब हैदर की माँ के साथ या पर बैठी होती है तब इसके यह बले हाथ मे कोई बी चीज नज़र नहीं आती है और फिर जब दिल नशीन चलकर महमल के रूम के अंदर आती है, तो इसके हाथ में ये बरस लेटा जाता है। दिल नशीन जब महमल से बात कर रही होते हैं, तब इसके गले में कोई भी चैन नजर नहीं आती, और फिर जब ये महमल को बैर छोड़ने के लिए आते हैं, तो दिल नशीन के गले में ये चैन जदू से आ जाती है। भई लोग वीडियो पसानदा है तो उसे लाइक, कमेंट और शेयर कर दो। वैसी वीडियो मजीद देखने के लिए पागिस्तानी ड्रामा सेंस चैनल को साब्सक्राइब करना ना भूलें।